और इसमें तीन-चार तरेक के कोशन बनते हैं वह आपने देख लिए on the spot class में पूरा तैयार हो जाएगा कहीं परेशान होने की जुरत नहीं है चलो सभी लोग बोड़ पर देखना रूट मीन स्क्वाइर वैल्यू जनरली यह क्या होता है पावर क्यल्कुलेशन में काम आती है लिख लिजेगा एसी की पावर क्यल्कुलेशन में इसका यूज होता है आरह में वैल्यू का यूज नहीं होता है पावर क्यल्कुलेशन में के पहले तो दरावना फोर्मला अधेरा कायम रही जीरो से टी आई स्कॉरज डीटी डीटी होल पावर यह है सावारमस्ता अधेश्यूद्ट पार्मुला लिख लिए यह तो साब एंशियर्टी का से फॉर्मुला है अब इसको समझते हैं क्या लिखा हुआ है किस तरह किस पर सवाल अभी तक आये हुए है और भविशे में कैसे आएंगे उन पर चर्चा करते हैं आसान है टॉपिक कहीं किसी तरह की दिक्कत नहीं आई है तो सब्सक्राइब क्या लिख दिया है वह देखे है आरेमेस होता क्या यह फॉर्मुला आया कहां से मैं इसको दो तरीके से आपको समझाता हूँ पूरी फील आपको अगले 15 मिनिट में आ जाएगी चलो सभी लोग ब चलो हो गया आज़ो रूट मीन स्क्वार इसका सबसे अच्छा तरीका है इसको उल्टा पढ़िये काम हो जाए सुनते जाओ आपसी बातचीत बंद करो बढ़िया समझ के जाओ शांदा है उल्टा स्क्वाइर करेंट का एवरेज निकाल रहें स्क्वाइर यह स्क्वाइर हो गया साथ पहले स्टेप ओके दूसरा मीन मीन आते ही दो स्टेप याद आने चाहिए पांच माइन स्टेप फिर पांच से डिवाइड करते थे तो मीन आते ही दो स्टेप जोड़ना जोड़ना और डिवाइड करना यह मीन हो गया चुकि आई इस फंक्शन अव टाइम है दी लगाते थे और तीसर स्टेप रूट यह बन गया साब आपका आई आर एमस यह और यह चीज बरा स्टेप ती मैंने जिरो ती आएगा ए एक बार ओर देख लीजे एक पार लिखन nay सीख जाएंगे न तो डर नहीं रहेगा रूट मीन स्कोर फुलटा पड़िए स्क्वायर कशार करें यह करें हैठ यह पेल worn स्टेप ऑंके बोले क्या पहले श्टम और दूसरा क्या है और divide करना याद करो जोड़ना यह साब जोड़ा पूरे cycle में 0 से ती और divide करना यह मिन के अंदर कितने थे दो current time का function है X का function होता दी X याद करो और तीसे step पावर हाद, this is called RMS, दूसरी बात आती है, सर ये दिमाग में कैसे आई लोगों की बात, ये भी तो सोचे, ये तो चलो आपने फॉर्मला में याद करना सिखा दिया, कि हमारा काम बढ़िया चल जा है, अरे दिमाग में कैसे आई, ये फंक्शन कैसे आया दिमाग में, यही क्य क्यों बनी, पावर 1 by 2 क्यों होई, 1 by 5 क्यों नहीं हो गई, 1 by 7 क्यों नहीं हो गई, इस पर भी विचार करेंगे दीरे-दीरे, पहले आप एक दू बार इस तरह से लिख लो, ताकि आपका RMS का डर हटे, ये काम आएंगे अभी फॉमले, इसके बिना नुमेरिकल होगा नही तो वहां लिख लो, उल्टा पढ़ना है, स्क्वायर करो, फिर मीन करा, मीन के अंदर बालक कितने स्टेप हैं, दो स्टेप हैं, बस, ये ध्यान लखना है, मीन के अंदर दो स्टेप हैं चलों, आगे बढ़ो आज कुछ मॉडूल के पेज दूँगा, पाच्छे पेज पढ़ने है, टेक्स्ट पढ़ना बहुत जरूरी है, केवल नोर्स, कॉमले रटकर, एक लिमिट तक ही नमबल आए जा सकते हैं अच्छा टेक्स्ट पढ़कर, सॉल्ड एक्जम्पल देखते हैं, सॉल्ड करते हैं, तब चीज़ें दिमाग में और अच्छी बैठती हैं इसलिए थोड़ा सा टेक्स्ट पढ़ने के अदर डालो, NCRT का टेक्स्ट हो, मॉड्यूल का टेक्स्ट हो, उससे पढ़ने से एक ओवरॉल दिमाग का डेबलप्मेंट होता है, आप समझो, केवल सवाल सवाल सोचने से, पॉमला, नोर्सी रिवाइज करने से काम नहीं होता ओवरॉल थिंक्टिम डेबलप्म होती न भाईयों, तो कोई नई चीज आती न, उसको भी अपने हैंडेल कर लेगे, इसलिए टेक्स्ट पढ़ो, आज दूँँगा च्छे पेज पढ़ने के लिए, क्यों च्छे पेज पढ़ना, उसके सवाल करना, उसकी थियोरी पढ़न अन्डिलाइन करना, और चेप्टर, चेप्रतस डेबलप होगा, और बढ़िया लेवल पर निकल क्या होगे फिजिक्स, जरूरी यह टेक्स पढ़ना, बोलो, आरे मैंस के लिए हुआ, ठीके साथ, अब हमारे जो सिलेबस में पहले वो पढ़ लेते हैं, कुछ चार ओवर फुल साइकल, जीरो होता है, सर क्यों होता है जीरो, तो तरीके हैं, एक तो आप ग्राब से देख लें, खल अपने देखा था, जितना फॉजिटिव एरिया उतना, एक पूरे चक्कर में, ओवर फुल साइकल, एवरेज, जीरो, दूसर तरीका नहीं सर्थ, मैं यह न इसको आप सॉल करोगे, तो कितना आएगा, जीरो, तो याद होना चाहिए, ऐसे चेप में भी दाम आता है, साइन का एवरेज, जीरो, इसी तरह पॉस का एवरेज, जीरो, फुल साइकल की बात हो रही है, हाब साइकल में जीरो नहीं आ सकता, साइन स्कॉर का एवरेज, और स्कॉर का एवरेज, हाब, लिखना शुरू करिए, ये इस्टेंडर रिजल्ट है, दिराइब भी किये जा सकते हैं, मैच से, और अब्जेक्टिब परिच्छा में याद किये जाते हैं, ताकि हम इनका उप्योग जल्दी कर सकें, समझे जा सकते हैं, साइन का पूरे चक कर में एवरेज जीरो, स्कॉर का जीरो कैसे होगा, तुम को सोचो, स्कॉर जब कर दोगे, तो नेगेटिटिट टम भी कहां चली जाएगी, तो पर, स्कॉर का जीरो होने का कोई मतलब ही, नहीं हैं, अब हमारे सिलिबस में कौन है, पहले तो वह पढ़ लेते हैं, अपने फंडमेंटल फॉर्म सिलिबस में है, कौनसी वाली, आई बराबर, आई नौट साइन, ओमेगा टी, इसका आदे मेंस हर बच्चे को रटा हुआ है, सबसे स्टेंडर होता है, आई आरे मेस, आई नौट बाए, जोट टू, बिल्कुल यही याद होना चाहिए भी, जरूरत है, कैसे आया, पहले वो बताता हूँ, कब लागू हो होगा, वो भी सीखिए, fundamental form, आई बराबर, आई नौट साइन, ओमेगा टी, चलिए, सर अब इसका आई अरे मेस निकल के बतातो, अभी आप देखना कितना चल्ली आएगा, स्लाइड चेंज करता हूँ, बराबर आगए गया, चार एवरेज याद करो बच्चों, SHM में, वेब में, इलेक्ट्रो मैंटनेटिक वेब में, तीनों चेप्टर में कामाएंगे, साइन का जीरो, कॉस का जीरो, साइन स्कुर का, हाँ, कॉस स्कुर का, ओवरा, फुल साइकल, ठीक बात है, चल्लो, अब सभी लोग बोर पे देखो, आई बराबर बच्चों है, आई नॉट, साइन ओमेगा जीरो, मुझे इसकी आरेमेस करेंट चाहिए, ठीक है सब्सक्राइब, आराम चे तसली से देखो, आदा घंटे में तो फिर टॉपिक एंदम पकड़ में आ जाता है, आरेमेस चाहिए, आरेमेस को आरेमेस पड़ो इमाद, उल्टा पड़ो, स्क्वाइर, में, रूट, अभी देखना आपके समने आ जाएगा आजएगा अंसर, step 1, कोई जलबाजी नहीं, step 1, square, करो square, i not square, sin square, step 1, okay, step 2, step 2, क्या लेना है, mean, mean का मतलब average, ये बार लगा दिया, कि वार का मतलम क्या होता है आप अइसक्तर गाड़ गाडी यहां से 100 per प्रती घंटा से ही चल रही है जब पुर तक लगाता है ना 100 से कम ना 100 से ज्यादा average speed constant average भई होता है भाई हर मैने test में 570 570 570 5 test लो 6 लो 10 लो average बता 570 constant term है average भई होगा sign square average 1 by 2 अभी सिखाया step number 3 step number 3 root i not square का root i not 1 का 1 2 का लो साब i not by या गया इसले कहा जाता है जो आपको रटा हुआ है sinusoidal form का i rms i not by root 3 step में follow करो याद होना चाहिए ये fundamental form है इसके बिना काम नहीं चलेगा rms के साथ एक बात और है अगर कुछ भी mention नहीं होता तो rms value होती है लिखा होगा एक bulb है उस bulb के उपर लिखा हुआ है ये bulb के उपर लिखा हुआ है 220 volt इसका मतलब ये कौन सा वोल्टेज है भाईयों आरेमेस आरेमेस वोल्टेज है अगर कुछ भी mention नहीं है कुछ भी mention नहीं है तो उसे हमेशा आरेमेस वेल्यू रीट किया जाए यहां एक थोड़ा इंस्टूमेंट में भी गड़ बड़ है नॉर्मल अमिटर वोल्ट मिटर में जब AC पांस कर देते हैं न भाई तो आंसर जीरो आता है कारण किया जीरो क्यों आता है क्योंकि AC की एक फुल साइकल में जो एवरेज वेल्यू होती है वो हमेशा जीरो होती है तो जो नॉर्मल अमिटर वोल्ट मिटर है जो हमारे लेब़ोरेटरी में पाय जाते हैं उसके अंदर AC पास कर दी आंसर जीरो ही रहता है, कारण वो हमेशा कौन सी वेल्यू रीट करता है, एवरेज, एवरेज वेल्यू तो इसकी, तो वैज्यानिकों ने नए इंस्टूमेंट बनाए, और उनका नाम रखा, हौट वायर इंस्टूमेंट, क्या नाम रखा, वो किस पर बेस थे, हीटिंग मेजर करता है, कौन सी वेल्यू, आरे मेंसे, नॉर्मल अमीटर और वोल्ट मीटर मेंसे, अगर आप एसी को पास कर दोगे, तो आंसर सदेव, जीरो आएगा, तो कौन सी इस्टूमेंट डिजाइन किये गए, हौट वायर इस्टूमेंट, पोर मेजरिंग, एसी, किस प्रिं बोर्ट का काम कर लो, इस्टूमेंट की तैयारी करते रहना, टैस्ट लिया जाएगा, फ्लास में, कभी भी कल पढ़ सो किसी वेख दे, पूरा रजिस्टर पढ़के आईएगा, एसी का सप्लिमेंट आने वाला है, दो दिन में, तीन दिन में, उससे पहले एम आई का सप्लिमेंट पूरा कर लो, लिखो, नोट लगाओ, और मेजरिंग, जल्दी आओ, जल्दी, सर क्या ओ, जल्दी लिखो, लिखें, पूर मेजरिंग, अल्टनेटिंग वोल्टेज, अल्टनेटिंग वोल्टेज, अबलिक करेंट, अबलिक करेंट, होट वायर इंस्टुमेंट्स आर यूस्ट, होट वायर इंस्टुमेंट्स आर यूस्ट, होट वायर क्यों नाम दिया, अखुद सोचो, नौकी किस पर बेजड है, हिटिंग एफेक्ट ओफ करेंट, फोल श्टप लगार के लिखेंट, they are based on, they are based on, the principle of, principle of, Joule's heating effect of current. दूसरा पॉइंट लिखो, वन अल्टनेटिंट परेंट, वन अल्टनेटिंट परेंट, इस पास्टू थूद अप्रूद, is passed through the DC voltmeter oblique meter, DC voltmeter oblique meter, रुक जाओ, परेंटेंज पर लो, क्या है, अच्छे से, जब किसी AC को पास कर रहे हैं, किससे, DC voltmeter, जो अपने laboratory में पड़े होए हैं, the reading will be zero, लिख लो, कॉमा लगाके, सब पेपर के question है, जो जो point में लिखा रहा हूं, सब module में मिलेंगे, NCRT में दी होए हैं, the reading will be zero, कारण बताईए, because AC की average value over a full cycle, zero होती है, because, because, the average value of AC, average value of AC, over a full cycle, over a full cycle, is zero, उल्टा सोचो, hotwire instrument में से, अगर DC pass कर दोता हूं, तो तो answer देगा, कारण, वो किस पर बेश देए, heating effect of, heating effect तो DC भी पैदा करती है, और, मेरी बात समझे, मैं थोड़ा लिख कर बताता हूं, थोड़ा आपको शही लगेगा, अगर instrument, hotwire है, इस में से, AC pass करो, या, DC pass करो, क्या reading आईगी या नहीं आईगी, दोनों में reading देगा, क्यों, इसका principle क्या है, इसका principle है, heating effect, heat तो दोनों ही current पैदा, करती हैं, दोनों देगा, बट, अगर normal ammeter, जिसे क्या कहा जाता है, DC ammeter, इस में से, अगर DC pass करोगे, तो, या, measure करेगा, must, और इसी में से, अगर, अगर AC pass कर दी, तो answer बताईए, बोलिये, क्या बात clear हो रही है, क्या, पूरी बात इसमें summarize हो गई, अब मेरे साबसे सारे तरे के question बन जाने चाहिए, होट वायर में कुछ भी पास करो, must answer आएगा, because, based on the principle of heating effect, जबकि normal ammeter and voltmeter are measured, the average value, average value of AC over a full cycle is, बना लीजिए, यह क्या बनाया है, यह समझें आएए, यह DC का सिंबल है न, IOT, यूरी डिरेश्नल करें, DC, एक मैं रुक रहा हूं, सारी point एकपर पढ़ लो, दिमाग पर बैठा लो, करें आएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए कि बढ़े कोई मन में डाउट आ रहो तो पूछ लो गाई हैं अब कुछ सवाल कराता हूं तीन चार कैसे एम्स के जेई में के सवाल हैं तो आपको थोड़ा आईडिया लगेगा कि कैसे खेलना है कि नेक्स करूं कि इसको मॉड्यूल है किसी की पास एक किसी के बैक में हो लग पास को यहीं लिख लो कौन-कौन से पेज आज पढ़ने है है जरी के लिखों कि पढ़ना चैप्तर यह भढ़िया तयार कर लो छोटे चोटे चैप्तर हैं अभी है EMI, AC, Current, Capacitor सब आसान है लिखों पेज नमबर 151 151 से शुरू करना है सारे एक्जामपल करने हैं सारे concept builder करने हैं एक भी नहीं छोटना 151 से शुरू करनी है कहानी और कहानी जाएगी सवाल पेज नमबर 159 तक आठ पेज पढ़ा दिये मैंने 151 से 169 तक सारे सवाल, सारे unsolved, solved, सब बनाईए कोई टेंचन नहीं है एक भी सवाल नहीं छोड़ना है पीछे की exercise मत करो हर चीज करो exercise 123B, concert builder B, NCRT B छोड़ना किस बाब कर आई? कोई important नहीं है, ये कर लो, वो कर लो सब करना है priority है, NCRT must है उसके बाद तो जितना पन करते जाएंगे उतना enrichment होता जाएगा boundaries मत बनाओ कि बस यही करना है सब चीज एक एक सवाल लगाना है solve example भी लगाना है concept builder भी लगाना है सब करना है बोलो clear है कि चलिए आगे बढ़ू, ठीक है अब छोटे छोटे सवाल से शुरू करते है जैसे आई कोशन आ गया आई बराबर A प्लस B साइन ओमेगा टी इसकी RMS वेल्ली बताईए इसको देने का दूसर तरीका भी होता है जो किताबे में होता है वो कहता है एक constant current जिसका magnitude A है उसको super impose कर दिया एक sinusoidal current जिसका amplitude B था अब बताईए RMS तोनों एक ही सवाल है आप द्यान से देखिए BC current is super imposed over AC तो ये तो लगातार कितना है A ये कौन है B sin omega T full current कितनी हो गई A plus B sin omega T अब बताईए इस कारे में इस निकालना है पहले तो रटा हुआ गलत अपने तो रटा हुआ है I not by root 2 तो सर वहाँ B है B by root 2 गलत I not by root 2 सही है 90 प्रतिशत यही काम में आएगा पर वो तभी लगेगा जब equation केवल इस format में होगी यह दिमाग में बठाईए I not by root 2 बिलकुल सही है 90 प्रतिशत यही काम में लूँगा पूरे चेप्टर में अगले आठ दिन पर केवल तभी जब equation का form इस form में होगा अभी इस form में नहीं है अभी I not by root 2 नहीं लगेगा क्या बात समझा रही है क्या करें वही फिन स्टेप R, M, S उल्टा स्क्वार स्क्वार करो A प्लस B का स्क्वार बोलो A स्क्वार ब्लस B स्क्वार ब्लस 2A, B 2AB फेले स्टेप स्टेप नम्बर 2 बोलो मी मेन फोड़े बड़े बच्च बनना मीन बोड सेख्मा बड़े बच्च बनने a square का मीन B square का sine square का बड़े बच्च साइन चाहर नौलह के का का उसर्व ए पॉर प्लश बी श्कॉएर बाई टू पर आरे एleness कहती अन। पांस त्यूक्त कि तिनी स्टेप, स्क्वायर मीन रूट अलगलग मत कर देना एस्क्वायर का एबी स्क्वायर का भी, एड हो रहे हैं भाई, एड हो रहे हैं यही आंसर होगा, चाहो तो ले ले लेना बस कि अभी करेंगे पांच सवल करेंगे फिर आनाप से पूछना कि यह प्रोफाइल वन है अगर टिक्नोमेक्टिक मुंशन दे रखा हो तो तेज बोल अभी बताएंगे अभी क्लास खतम का हुए घर कहां चला गया मैं क्लास ही चल रही है नया टॉपिक भी चलो नहीं हुआ छुट्टी भी नहीं हुई तो पहला स्टेप स्क्वाइल दूसरा मीं तीसरा रूट पोशन लेखते जाएंगे बनते जाएंगे आंसर बताएंगे ए स्क्वाइर प्लस बी स्क्वाइर बाए टू का रूट बोली अगला कराऊंगे करूं नेक्स करूं थोड़ा तेज लिखूं आई बराबर आई वन साइन ओमेगा टी प्लस आई टू कॉस ओमेगा टी यह बहुत फेमस है देखिए कोई तीन स्टेप तीन स्टेप में सब होगा कहीं कोई किलिए कोई का मुल्त कर दो आई वन स्क्वाइर ने स्कुयर ऋमेगा टी तूसरे का स्कुयर i2 इस need स्कुयर अब्लस तू ए अश्बप यह कंझ तो है लिखते था हूं है सब प्यारे हो मेरे यह whole square formula हाँ हाँ बहुत दिल के करीब हो गए हो A plus B का whole square A square plus B square plus 2AB अपनी धारतेज करते रहते हो तुम हाँ A square plus B square plus 2AB यह square हो गया step number 2 mean mean सोची mean I1 square का I1 square sin square का 1 by 2 I2 square cos square का 1 by 2 sin का या cos का G यह हो गया I1 square बते 2 plus I2 square बते 2 I1 square by I2 square by 2 step number 3 root अलग अलग नहीं होगा ध्यान देना ऐसे नहीं अलग लग कर दो ऐसा ही चलेगा पूरा हाँ दो को लग कर सकते हो चाहो तो माज इतना हो जाएगा तूर्ट सबसे popular question है हर किताब में हर material में यह question है अब इसकी दूसरी approach बताता हूं यह तो है साब objective तरीका अब basic क्या सोच होगी यार यह दो current मिल रही है तो दो current add होकर तो एक नई current बनाएंगी ना जैसे उधान के तौर पर तीन यहां से आई चार यहां से आई तो मिलके साथ हो गई अब सोचो इसमें कल की बात आएगी phasor addition क्या करेंगे दिमाग लागा के बताओ इन दौनों को एक नई current में बदल सकते हो वापिस बताता हूं मैंने आपको कहा था दो दिन तीन दिन phasor चलेगा तब जाके उस पर पकड़ आएगी यह note कर लो answer आ गया है चार नमबर आ चुके हैं अब इसको और सोच रहे हैं और इसकी बाते हैं सोचना चाहते हैं क्यार इसको कभी एक single form में तनवर्ट करना पड़े अब देखना हूं चलो पैन पैन से चोड़ो बड़ा interesting है chapter अगर class में ध्यान से सुन लोगे न भाईयों घर पर भी नहीं पढ़ना पड़ता है आई वन साइन सीधे कोशन कर सकते हैं आई टू कॉस चलो सुनना पहले यह फोटू हमेशा याद रखो इधर साइन इधर कॉस इधर इधर ठीक है सब सभी लोग जंता पोड़ पर देखना आई वन साइन कहा आएगा क्या पूरा इधर आ जाएगा पूरा इधर आई टू कॉस पूरा इधर कितने डिक्री पर 90 नेट कितना एगा 90 पर रिजल्टें एधर प्लस बी स्क्वार प्लस टू एभी पॉस थीटा तो आई वन स्क्वार प्लस इनके बीच में, एंगल निकाल सकते हो, 10 थीटा दो तरीके हैं, या तो 20 थीटा पॉन उससे करो, या अपन पर्पेंडिकुल पॉन बेस, जो आपको अच्छा लगे, बोलो पर्पेंडिकुल पॉन बेस लगा दें, पर्पेंडिकुलर, बेस, आईगा, 10 इन्वर्स, आई टू भाई, अब सुनना, ये जब में लिख रहा हूं, फाइनल करेंट लिखना सीखो, आई, यहां आएगा, एम्प्लिट्यूड, एम्प्लिट्यूड यह रहा, कितना, अंडर रूट आउफ, आई वन स्वाईर प्लस, साइन, ओमेगा टी, प्लस फाई, टैन इन्वर्स, आई टू भाई, भाईओ, क्या है ये, नोट मत भरो, समझो, दो करेंट जुड कर, जो नई करेंट बना रही है, उस ये नई करेंट की इक्क्वेशन है, जैसे अपन बोलते हैं न, तो फोर्स लगाए, तो फोर्स बाद कोई रिजल्टन तो आएगा ना भाई, वो रिजल्टन किसी एंगल पे तो आएगा, यह वो रिजल्टन है, ये रिजल्टन है, अब मजे की बाद क्या हुई? ये स्टेंडर्ट फॉर्म म यहां से कोई आपको पीक बताएगा प्रेशन हो जाओगे इसका पीक आई वन इसका पीक आई टू है पीक होगा अंडर रूट आई वन स्क्वार प्लस और आरे मेंस अब लग सकता है आरे मेंस वह रटा हुआ i0 by i0 root i1 square plus i2 square by वही answer है जो last slide में है था approach समझो कि हमें जो रटा हुआ है हमें ये रटा हुआ है i बराबर i0 omega t this is the standard form of ac जब ऐसा होगा तब ही ये term peak कहलाएगी और इस peak को root 2 से करोगे बशर्ते आपकी equation को इस form में होना चाहिए आपने क्या किया इस natakbaji का conclusion क्या है आपने इन दोनों को जोड़ कर एक equation में convert कल लिया नहीं है ये बात समझे ये इसकी peak value आ गई कोई आपसे बोले peak value बताओ तो ये peak आ गई साथ करिए ये RMS आ गई भई उत्तर आ रहा है देखने और question करेंगे भई दीरे दीरे छोटा छोटा injection लेते चलो अच्छा यार ये बात भी समझ में आ गई अच्छा यार उसी सवाल के दो तरीके समझ में आ गए क्योंकि दो current मिलकर एक current तो बनाएंगी किसी वायर में तो एक resultant current ही तो फ्लो करेगी भाई conceptual पढ़ो subject को रटा बाजी में मत लगाओ दिमाग ये रट लेंगे ये हो जाएगा ये याद कर लेंगे ऐसे नहीं पढ़ा जाता वेश है fundamental पढ़ोगे तो पढ़ने में, revise करने में, logic में सब में अनन्द आता है अगला करूँ ये तो हो गया साथ profile 1 के प्रश्ण जिसमें technometric function होता है और आपको क्या करना चाहिए उल्टा square mean root 8 page पढ़ने है आचे एक घंटा दियर घंटा लें, आपको क्यादे लें आपको क्या क्या Lots of Mum समय दीजिए, जो homework दिया जाए उसको फूरा करिए, छोटे-छोटे target बनाईए, कि अपन को जो homework दिया जा रहा है, वो कटते जाना है, बस, अपने आप चीज़ें दीरे-दीरे आगे बढ़ती जाएंगी, कि अपने ये तो कोँ दिया इस नाएंगी, बाएंगी, जाएंगी, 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 दिया वहांगी, आएंगी, कि उुझे गपने है, ये तो को फो झाएंगी, पीक वेल्यू और ये हैं एक मिट का ब्रेक लेलो खोड़ा रीकॉल कर लो ये कहलाता है इसको आप फेसर अपने जो बनाते हैं वो ये तरीका है यूजिंग फेजर फेजर एक टूल है फेजर एक माध्यम है फेजर एक तरीका है उन चीजों को डील करने का जो साइनो सुडल तरीके से वेरी करती है उसको आप फेजर से डील कर सकते हो बोलो बोलिये प्रोफाइल वन ओके है क्या अब ये वाले देखो सवाल टिक्नोमेट्रिक फॉंक्शन वाले सवाल ए प्लस बी साइन ओमेगा टी आई वन प्लस आई टू कॉस इस तरह के खूब सवाल मिलेंगे तो हो जाने चाहिए अब आ रहा हूं आरेमेस की फील क्या है ये आरेमेस टम का वो डरावना फॉर्मला आया कहां से क्या वेज्यानिकों ने सोचा क्या कंपरिजन किया वह मैं आपको समझागा हूं चलिए सभी लोग बोड़ पर देखें ये है साब रजिस्टेंस ये ये कहलाता है एसी एसी सोर्स ये सिंबल है डीसी का ये बैटरी बनती है एसी वेरीबल होता है सैनसुडल ये एसी का सोर्स है सब पढ़े हो ये हो मतलब बार्यवाले बच्चों को बताना पड़ता है तो ये तो सब देखा हो ऐसा चलिए तो बिल्कुल बिल्कुल सही है तो राइस्टेंस है ठीक है यहां करेंट फ्लो कर रही है कौन सी करेगी करेंट एसी है डीसी कि अब मैं आप से पूछू हूं ही डिसीपिटेट बताईए तो ही डस्वी ग्लास आई स्कॉर आर्टी नहीं लगेगा छूल छोटी बातें आई स्कॉर आर्टी तब लगता है जब आई कॉंस्टेंट हो छोटी छोटी बातें समझो क्यों बराबर आई टी दस्वी कक्षा बिल्कुल सही है आई कॉंस्टेंट हो आई वेरियेबल हो आई डीटी लगता है हीट आई स्कॉर आर्टी तब ही लगेगा जब आई तीन एंपियर हो पर अगर आई वेरियेबल हो आई स्कॉर आर्टी छोटी छोटी बातों को समझीए यह फॉर्मला तुरंत इसमें बन सकता है चलो डबलू पी पढ़ लो वह सर पढ़ा रहे हैं कॉंस्टेंट पोर्स है एफ डॉट एज वेरियेबल है एफ डॉट दी एफ फ्लक्स कॉंस्टेंट है एलेक्रिक फिल्ड एडॉट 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 दी ए इस तरह की फिजिक्स पढ़िए इंटर रिलिटेड तो मज़ा आता है क्या रहे हैं सब जग एक जैसा चलता है यह बेसिक फॉम्ला क्यू बराबर आई टी यहां से यहां तुरंत पहुंच सकते हो आई कॉंस्टेंट है आई बहाल लेलो डीटिक इंडिकेशन क्यू बराब यह तो यहां करो क्यू बराबर ऑई टी इडिव बराबर एस्वर राट इडवल बराबर f.tas यह तभी लग सकते हैं जब चोंस्टेंट हो वेरीबल हो तो क्या करना पड़ता है इंटिग्रेशन यहां खुद बताइए आई स्कूर आई इंटिग्रेशन क्यों करेंट इस फंक्शन आप टाइम एसी करेंट है एसी का मतलब बाइडारेक्शनल पिरियोड एक और तीसरा अगर प्योर एसी है तो पॉसिटिव पीक और नेगेटिव पीक पराबर तो करेंट तो वेरिबल हो गई ना तो यहां क्या लगाएगा हीट प फिर लोगों ने क्या कहा यार इसका कमपरिजन किया डीसी से क्या लगाई वैट्री कितनी करेंट फ्लो कराई जाए कितनी करेंट फ्लो कराई जाए ताकि वो उतनी हीट पैदा करें जितनी एसी करती है पापिस परिवाशा सुनिए कितनी कॉंस्टेंट करेंट फ्लो कराई कीट आई यहाए जाया चलो इसकी हिट निकाल लो मज़ा आएगा धियान देना बोलो ऑलो ही इस्वार कि इसमें लगा तूं क्या है क्यों ऑन्स्ट्रे करें तो और तक कर दे हитель समझ में आ रही हैं क्या एक बीस तेंस में udरकर डीसलों करई अब हमने यह कितनी डीसलों कराई जाए they will produce the same heat as that of AC, दोनों heat को क्या कर दो, equal, बराबर किया है हमने चान्द मुझ के, चलिए साथ, heat AC बताईए, 0 से T, I square, R, D, T, heat AC बताईए, heat AC, heat AC, I square R, T, R से R, I square, इसको नीचे बेज़ने, I square DT, upon T, यह I square आया है, I चाहिए, I square DT, upon D, whole power, क्या बन गया यह, I, RMS, और उस constant current कितनी कराई जाए, that constant current को क्या कहा जाता है, RMS लिए, मतलब इसलिए RMS का दूसरा नाम, RMS के दूसरे नाम देखना, equivalent to DC, effective value, क्या नाम बोला जाता है, effective value, कोई बोलता है, इसका नाम apparent value, सब नाम बिलकुल सही है, अब यहां लिख रहा हूँ, कितनी current flow कराएं, कितनी current flow कराएं, I, RMS, it will produce the same heat, as on produce कर रहा है, that constant current, अब उसको क्या बोला गया, RMS, अब सरल भाशा में बताता हूँ, यह तो हो गई किताबी, कुछ समझ नहीं आ है, सब, चल, बताता हूँ, लिक्कत क्या है, अपने घर की बाते हैं, वापिस समझ, बायो हो तो सर्थ बढ़िया रहता है, फिजिक्स बड़े धक्के देती है, चल, लिक्कत क्या, अपने सिखाना ज़रूरी है, अपने रिविजन दूरियां करना है, सर, गुप्ता जी अपने रिविजन करके चले गए, देखो, देखो सर जा रहे हैं, आज अपने ही रिविजन करके चले गए, फाइदा क्या भाई, तुम्हें सिखाना है या, यह AC, यह DC, चलो पहचन पर रहो, पताओ यह कौन, राइश्टेंस बोलो, नाम बोलो इसका, राइश्टेंस, वेरी कुट देखो, आता है, यह AC, यह बहुत शांदार, आई बराबर, पांस साइन, ओमेगा, टी, सही है, यह करेंट प्लो करा रहे हैं, चलो हीट बताओ, हीट, 0 से T, आई स्क्वार आर, डी टी, सही है, आई स् का फंक्शन अठना पड़ेगा, कितना, पांच साइन, ओमेगा, टी का स्क्वार, आर, डी टी, बोलो हाँ हैं क्या, चलो, पांच का स्क्वार, पांच का स्क्वार, पच्चेस, आर भार, साइन, स्क्वार, ओमेगा, टी, और डी टी, भाई, इसका, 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 इ जब वो average value होती थी, average का मतलब होता है, sin square omega t dt by t, ये half होता है, तो सोचो ये कितना होगा, ये, t by 2, कितना, t by 2, कोशिच कर रहे हैं कि समझ में है, फिर I am conclusion, कितना लिख दो इसको, t by 2, तो बताओ कितनी current आ गई, 25 आर, t by 2, बोलो हाएं कि, अब, कितनी current flow कराएं, कौन सी, dc, ताकि इतनी heat आ जाए, answer है, rms flow करा दो, कितनी करा दो, इसका rms बता, जल्दी बता, rms, 5 by, पक्का, चल भई, answer बताना heat का, I square, rt, I bowl, 5 by root 2, rt, 5, 25, rt by 2, 25, rt by 2, 25, rt by 2, 25, rt by 2, अब, बोलो परिवाशा, टूटी-फूटी, बोलो, अब, बोलता हूं, AC flow कराई, heat पैदा हुई, इतनी heat पैदा करने के लिए, इतनी heat पैदा करने के लिए, कितनी flow करानी पड़े की dc, rms के बराबर, अगर आपने rms current flow करा दी, तो वो उतनी heat देता है, जितनी एक variable current देती है, इसलिए कहते हैं, पूरी current की बात मत करो, केवल किसकी बात करो, वो rms पूरे current को represent कर रही है, जो sinusoidal heat पैदा कर रहा है, जो sinusoidal function heat पैदा कर रहा है, उतनी हीट! RMS value पैदा कर रही है! तो इतना method को करेगा? इतना method कोन करेगा? यह वाला ज्यादा अच्छा है ना! कौन सी current को flow कर आओ? RMS! कौन सी current? RMS! इसलिए RMS का significance ज्यादा है! इसलिए मैंने आपको कहा था, starting में ही! यह देखो! कौन सी केलकुलेशन में है पावर का मतलब होता है हीट हीट डिसिपिटेट पावर इसमें कौन सी करेंट यूसफुल है आप कुछ-कुछ बात दिमाग में बैठी तो यह पूरा एक परेग्राफ दिया हुआ अब तुछ समझ में आ रहा होगा हाँ यार यही तो आरे में स्टैप और रूट क्या बन गया और आर एमेस कि नहीं आई वाज समझ नोट कर लीजिए यह है आरे मेंस की डेफिनेशन क्या आदेमेस का सिग्निफिकेंस क्या है पड़तो रहे हैं अपना आदेमेस आदेमेस आरे मेस के पीछे कोई कहानी तो रही होगी अब आपके पास एक शब्द हैं कि देखो पहले वाल उसने हीट पैदा करी अतनी हीट अपन को पैदा करनी है तो एसी की कौनसी विल्यट सब्सक्राइब अरे मेंस वही जंदेगार देगी जो आसी ने जंदेगारे हैं मात खथा गर जाके जंडे गारे गए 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 गर पर भी बहुत काम होते हैं पहला कोशन लिखें जल्दी आओ लिखते लिखते तीसरी बार सुन लो पहले रेजिस्टेंस में क्या फ्लो कराई? AC, AC, फिर क्या फ्लो कराई? DC, और दौनों हीट को क्या किया? बराबर, तो जो DC की वैल्यू निकल कराई, वही तो क्या कहलाई? R.M.S. उसी कॉंस्टेंट वैल्यू को क्या कहा गया? RMS कोशिश करो लिखने के बाद क्या अच्छा पहले मैंने रेश्टेंस में एक साइनसुरल करेंट फ्लो कराई वेरिबल करेंट उसने हीट पैड़ा करी होगी यार वो मातल बच्ची है उस साइनसुरल को हटा कर क्या फ्लो करादो RMS वो RMS उतनी ही current उतनी ही heat दे रहा है जितनी वो variable current दे रही है अगला question लिखें जल्दी आओ बटा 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 इस time मत लगाओ बटा कर दो कर दो दो कि दोपमा कर दो दो से कालर बटा है वाल दो पुमाद भाई ही का रिए जाओ प्रों एल्दी आओ कर दोजाश्यवाद दो दो भाई प्रों साँ झालर दो दोपमारा है झाल झाल अब अगर करेंट का फंक्शन गिवन हो फंक्शन गिवन हो जैसे करेंट का फंक्शन दे दिया फोर रूट टी और आपको कहा गया find rms value in the interval t बराबर 0 से t बराबर 2 सेकेंड प्रोफाइल तू के प्रेशन प्रोफाइल वन के कौन से त्याशी साथ? वो साइन कॉस वाले थिप्नोमेटिक फंक्शन साइन कॉस साइन कॉस साइन कॉस साइन कॉस अब आ गया गनित के अलजेबिरिक फंक्शन तो ठीक है सर rms पूछा है मैं डरूंगा थोड़ीना से rms i not by root 2 rms i not by root 2 sir i rms i not by अरे लाला formula तो सही है पर i not by root 2 तब लगता है जब sinus उडल हो ये तो याद करके चला जा सवाल बने नहीं बने वो लग बात है पर ये तो पता चले i not by root 2 कब लगता है sinus उडल यहां तो sinus उडल ये नहीं लगेगा पहली बात ये मत लगाना मर जाओगे i not by root 2 के वाल sinus उडल के लिए बना हुआ है इसमें नहीं लगेगा इसमें तो वो जराबना formula ही लगाना पड़ेगा कैसे याद करना square mean mean के अंदर दो step d1 से d2 upon time interval और का rule इसलिए याद करना जरूरी है और पूरा याद करोगे तो डड़ जाओगे तरीका वोई square square के बाद mean mean के बाद root बस अब आई पूट करते अब ये गनित का सवाल बन जाएगा अब आई पूट करते गनित का सवाल बन जाएगा बोलो interval कहां से कहां 0 से 2 आई कितना 4 root t का square upon delta t time interval t2 minus 2 अब ये गनित का सवाल करते अंतर समझो बेटा राजा अब formula लगाना पड़ेगा इसके बिना काम नहीं होगा formula याद करने का तरीका तो मैं सिखा दिया 3 बार square फिर mean मीन के अंदर कितने step दो और बटे में पावर हाओ formula लगा के छोड़ दो आगे तो मैंस है formula लगा के छोड़ दो on substitute the value we get आगे integration है राजा बैट गए भाई से इसको करें ना बेखो आप हाँ master करेगा solve कर लेंगे click देंगे कुछ कर गुजरेंगे आज चलो देखो कुमारी बहुत याद आदी थी होजे देखो हाँ आओ देखो करो 0 से 2 4 का स्क्वार 16 root T का T DT बटे 2 whole power हाँ अब अच्छे से करो 16 बहार ले लूँ गया 16 बहार T का integration 30 स्क्वार भाई 2 2 0 बटे में 2 whole power हाँ जाकते रहो अब यह 16 पर 2 दो 4 16 बटे 4 अपर लिमिट 2 का स्क्वार माइनस 0 का स्क्वार whole power 1 देख लो सही चल रहा है कि ममला हाँ पर चाह कर लेता हूं 16 ओके 2 और 2 4 22 बोल रहा है 22 कैसे हो multiply है 22 हो गया कोई बात ने अपना बच्चा है upper limit minus lower limit कितना अंसर 4 अपर 2 का स्क्वार हो जाएगा 4 से 4 कट गया 16 का स्क्वार रूट ये प्रोफाइल नमबर 2 मैस की जिम्मेदारी यात्री की स्वें की है सवाल गलत करके आओगे तो गाली फिजित्स वाले को नहीं जाहेगी जाना ना मैस की गलती है क्योंकि मैस तो फिजिक्स तो यहां खतम हो चुकी है स्क्वार, मीन, रूट इसके बाद तो शुद्ध रूप से गणे थे बोलो सही है क्या अगला लिखिए आंसर बताई आंसर चार एंप्या प्रोफाइल नमबर 3 प्रोफाइल नमबर 3 ग्राफिकल कोशन यह पूछे जा चुके हैं नीट में प्रोफाइल 3 ग्राफिकल कोशन अब थोड़ा सा सीरियस होईएगा क्योंकि अब यह नीट के पेपर के सवाल है एक मैं आपको कराता हूँ दो आपको करने हैं तब यह तयारी होगी Find RMS Value RMS Value In Full Cycle अब पहली एप्रोच आती है ना के ना आशी सर इसका एरिया निकाल लो भाई एरिया एवरेज देता है RMS नहीं देगा सवाल इस्टाल लगा लो NEET में आए होए है भविष्य में भी आएंगे एरिया नहीं देगा एरिया तो इसकी क्या देगा एवरेज अब क्या करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ कोई formula काम आएगा formula क्या है पहले बताओ यह current है या voltage voltage सभी formula बनाओ 10 बार लिखना RMS उल्टा बोलो square square निखाय बोर्ट पर रखो serious हो square mean 0 से T upon T whole power यह है working formula I की जगे V कर दिया क्योंकि voltage था अब निखाय बोर्ट पर रखना यह function 0 से T by 2 तक V naught है तो मैं इसको लिख रहा हूँ देखना 0 से T by 2 V V नहीं है V naught है square dt plus T by 2 से T T by 2 से T minus V naught है का square dt whole T whole 1 यह देखिए क्या बात clear है क्या यह function लगाना आना चाहिए एक बार और सिखाता हूँ दिखने में tough है integration इसका बहुत आसान है क्यों देखना एक मेंट में आजाएगा V naught square बाहार dt का integration T T by 2 minus V naught square का square बनके V naught square बहार dt का T upon T बहुत जल्दी आंसर आएगा symmetric है और बोलना V naught square upper minus lower T by 2 minus 0 V naught square T minus T by 2 upon T whole half V naught square T by 2 plus V naught square T by T by 2 same है same है V naught square T upon T T T T RMS जो इसकी peak value है वही आंसर है V naught by root 2 नहीं लगेगा V naught by root 2 नहीं लगेगा क्यों नहीं लगेगा V naught by root 2 केवल sinus सुडल के लिए है अभी मत करो copy अभी मत करो फोड़ा confidence आने दो अभी मत करो चलो वापिस मन में कोई सवाल आ रहा हो पूछना यह T by 4 तक और फिर 0 यह नीट का सवाल है देखना आपसे पूछा है fine RMS अब सीरियस हो जाईए परिक्षा के प्रशन है सीरियस हो जाईए पहली बात पहली अप्रोच सर RMS V naught by root 2 विल्कुल 90 प्रतीशत यही लगता है पर वो sinusoidal के लिए है यह sinusoidal function पहला वो cross लगा तो बोलो हाँ है अब RMS को कैसे भढ़ना है 0 से T upon T फिर root यह बन गया अपना original formula कोई copy नहीं है original है यह original है बोलो सही है क्या अब इसको लगाना कितना असान होगा देखना एक्जम नहीं कितना अच्छा दिया 0 से T by 4 तक कितना V naught square स्क्वाइल यह दा फॉर्मला स्क्वाइल टी टी मजे आएंगे T by 4 से T तक 0 function 0 हो गया divided by whole T पोलो हाँ है क्या इस बात में बताए V naught square भाहर टी टी का इंटिकेशन T T by 4 T by 4 0 यह तो 0 ही हो गया बते T whole V naught square upon limit minus low limit T by 4 upon whole T से V naught square का V naught चार का नहीं आई वाज समाच पक्का अभी नहीं अभी नहीं आँ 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 मैं जा रहा हूँ देखो अब दिक्कत आएगी रुक तो जाओ चल अब आपको कहा जाए चल अब सुन लो अब मैं जाब नहीं बंद करो ये जैएमेन का कोशन है इसने आरेमेस पूछा है और आप फुल्स है ठीक है साथ अप्रोच समझते हैं उसको पकड़ते हैं सबसे पहले आरेमेस चमक गया इसका मतलब अल्टरेनेटिंग करेंट में पहुँच गए है आरेमेस बोले तो आइनोट बाइ रूट टू साइनोट बाइ रूट टू के लिए लागू होता है इतना तो बोलके निकल जाओगे आज घर आइनोट बाइ रूट टू केवल सवाल होगा जो देखा जाएगा साइनोट बाइ रूट टू लगेगा इसके लिए नहीं लगेगा तो इसके लिए फॉर्मला बनाता हूँ स्क्वाइर राजा स्क्वाइर मीन में कितने स्टेप दो बोल पावर हाव ये क्या बन गया आरे अब कहां फस होगे फंक्षन पिछली बार क्या थे जीरो से टी बाइ फोर तक वी नौट थे तुम कूत पड़े रमा दम वी नौट स्क्वार पिछली बार भी फंक्षन क्या थे पर इस बार फंक्षन कॉंस्टेंट इसका मतलब पहले इस सरल रेखा का सम्मीकरन बनाना पड़ेगा तब ही तो यहां वी रखोगे सोचो ना वी रखोगे क्या वी तो हर छण बरल रहा है फिछली बार तो सीधी रेखा थी तुमने टका वी नौट डाल दिया अब नहीं आएगा तो पहले तुम्हें वी का फंक्शन बनाना पड़ेगा मुझे पहले वी का फंक्शन बनाना पड़ेगा कैसे बनाएंगे आशी सथ य बराबर M X plus C Y Y की जग है V V नौट नहीं Y Y X is V Slope Slope Perpendicular Upon Base Perpendicular upon Base V नौट वाई T X T Intercept य बन गया V नौट वाई T इंटू यह बन गया function function बनते ही पता है यह बन गई profile लंबर दो यह क्या था function ही तो था function ही तो था function सारे में निकलना आता तो है तुमें उसने क्या था इसमें function हमने बनाना पड़ा अब तो सवाल लंबर दो बन गया ना यह यह आसान क्यों थे अपने नीट के क्यों नहीं बनाना पड़ा इसमें function क्योंकि constant था तुमने constant रग दिया तुमने constant रग दिया सवाल में अंतर समझ पा रहे हो तीन profile के सवाल है बाजार में जितनी किताबें उपलब्द हैं physics की तीन तरह के सवाल देता है वो rms के इसके बाहर सवाल उपलब नहीं है market में profile 1 function वाले sinusoidal आई दे रखा हो तीन प्लस चार पॉस ओमेगा टी दो का function आई वन साइन प्लस आई टू पॉस एक इस्टेंडर फॉर्म आई बराबर आई नोट साइन ये तो कौन से कहलाते हैं बताओ sinusoidal square करो mean करो root profile तू बताओ profile तू बताओ जब current function of time हो और profile तीन graph इसके बाहर कोई profile नहीं है बच्चों ये तीन systematic profile अगर आपने पढ़ ली rms का हर सवाल बन जाएगा graph के दो सवाल समझ में आए ये सवाल में आसान क्यों था constant ये constant इसमें क्या करें भाई इसमें तो लगातार V की value तो पहले मुझे V का function राना पड़ा अब बताओ ये कौन सी profile ने बदल गया profile नंबर 2 में बद गया नहीं आई ये बास सवाच्च पताओ कहां से लिखना है ये ये हो गया ये जल दिया हो पर तीन कोशन और कराने पताओ अच्छे से तरीके से RMS को समझ लिए RMS का concept, RMS का derivation, feel, हर तरह का portion बहुत organized तरीके से लिखाया हुआ है नोट्स ही है भाई, नोट्स को जिलोक्स करा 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 के चीज़ें बन गई हैं, नोट्स ही पढ़े हैं बढ़िया तरीके से और उसके बाद फिर NCRT और किताब यह organized manner में लिखे होए है, पढ़कर समझ में आते हैं तरुन एक्षण यह नेट भी भाई क्यों है जान देना यह प्रोफैल आई हूँ इस्टाल लगा लेना यह आया हूआ है फंक्शन वाला तो नहीं हो आई क्योंकि वो थोड़ा लंबा हो जाता है सवाल यह में में तो क्या 25-25 सवाल ही आते हैं तीन गंटे में तो वहां फिजिट्स तो यह ही है बस वो थोड़ी सी math का input ज्यादा देखो न एक सवाल यह था यही सवाल वो दूसरा है बस उसमें थोड़ी सी क्या गुशा दी ज्यादा बाकी physics तो होई है उनकी भी तो ncrt यही है भाई उनकी अलग ncrt थोड़ी ना है syllabus तो सेम ही है concept तो यही है बस अपने उसको थोड़ा सरल वर्जन में कर देते हैं गनिक का involvement कम क्योंकि अपने सवालों की संख्याजात है आपके सामने example है देखो यह तुरन सॉल हो रहा है क्योंकि इसका function कैसा है constant है आप देखो जो पीक वेल्यू है वही आरेमेस है इसकी पीक कितनी है इसके एवरेज वेल्यू कितनी होगी जीरो क्योंकि जितना positive area है उतना ही तो किसी भी graph का सब निकालने आना चाहिए ऐसे hero बनो कि सर्कुछ भी दे दो किसी graph का पूरा कोश्मार्टम आना चाहिए उसका average क्या होगा उसका rms क्या होगा उसका peak क्या होगा कि यह formula की समझ साथ आठ बार तो मैं नहीं लिख दी आज आज में इस formula की समझ उल्टा पढ़िए square mean root पूरा लेखना find rms over a full cycle यह सवाल पूरा लेखना पूरा इंपूट लगा रहें पूरी जान लगा रहें लिजल चाहिए मैं बढ़िया quality में भी quantity में भी जितनी जीजान लगाना पड़े उतनी लगाएंगे 15 गंटे पढ़ाएंगे कोई दिक्कत नहीं पर भाई result बढ़िया चाहिए बच्चों में बढ़िया positivity फिजिक्स को subject चीजे बहुत अच्छी लिवल पर जानी है करो करो यह जीरो क्यों हो गया ती भाई फोर से टी कोई function है नहीं है इस प्रेश्टाल लगा ले ना दौनों सवाल पर दौनों परिक्षा में आये हो है तीनों प्रोफाइल दिमाग में set होनी चाहिए साइनो सुडल की प्रोफाइल को करने का तरीक अलग है स्क्वाइर करो मीन करो रूट करो यहां स्क्वाइर मीन रूट नहीं होगा ग्राफ को करने का तरीक अलग है करो next इसका उत्तर कितना रहे calculation देख लो ना सही तो है न इसका बाहर डीटी का टी टी वाइपोट टीक है चलने दो चलना अब यह सवाल आपने देखा ना तो आपको पिछले सवाल की और तवज्व समझ में आई यार वह आसान था यार क्योंकि क्योंकि उसमें जीरो से टी वैल्यू क्या थी कॉंस्ट हैं सवाल ही सिखाते हैं फिजिक्स यह सुंदरता है फिजिक्स की भाईयों कि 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 क कि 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 अब यहां रखना पड़ेगा तो ने सको अंसर ने लिख दिया कि अब सब्सक्राइब तो वी का फंक्शन बना है बटाव कि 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 मत रोको सर मत रोको चोटा टी बड़ा टी है वो कि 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 सही है ठीक है अब अपर मैनस लोगर दो अपर मैनस लोगर वी नोट स्क्वाइर बाई टी क्यू अपर टी क्यू माइनस थ्री माइनस जी यह कटा वी नोट स्क्वाइर बाई टी कोल पावर बन बाई रही है इसी में एक भी पार्ट लिखो in the above question find average value in full cycle भाई average value आजा है तो काम चका चक है average में function की जड़ोती नहीं है average में तो क्या निकालते है area याद करो कि वी पार्ट लिख लो यह अपने इम्स माया हुआ है इस आपने मॉड्यूल का average में तो सवाल छुटा हो जाएगा क्योंकि average आते ही क्या चमकना चाहिए एरिया तो वी एवरेज का कोई concept बताएगा पन्न पल्टो एरिया बटे time interval एरिया बताओ तो हाव बेस इंटू हाइट बेस तरो कहा गया अटा दिये एक रहा तो बेस पताओ तो बेस टी हाइट सब्सक्राइए बटे एवरेज कितना आएगा देवको अलग अंसर है आके बोलो आरेमेस अलग है एवरेज अलग है तरीका अलग है एप्रो समझो मित्स मत करो एवरेज कितना उत्तर वी नोट बाए जबकी आरेमेस कितना वी नोट बाए जो बोलो कल कल पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे सर्किट अनलाइसिस गब्राव मत करो अब सर्किट अनलाइसिस कल शुरू करेंगे प्योर आर प्योर एल प्योर सी धन्यवाद कर अच्कों आरेमे से उपी प्योर से ले जो वी थे संगे बोह玉़ कर आरेमेवाद झाला भूर से व्योर सक्क्तर अनलापे अनलापड़ से अनलापन बाए जोर देम्योर चोरो मझत्थ Дicating जयत भी ट्वराव भी ओश्योर झाल झाल